अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope के सब लोग होंगे ठीक ठाक और खुशबाश। जी तो वीवर्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, अम्मी ही के घर हैं हम लोग, तो वहाँ का व्लॉग यानी कि वहाँ पे जो हमारी रूटीन रही वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और यहाँ पे हम लोग क्या क्या कर रहे हैं <laughs> और क्या खा पी रहे हैं, ये सारा कुछ मैं आप लोगों को दिखाऊंगी आज के व्लॉग में। बस आप लोगों ने करना यही है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है और हमारे साथ रहना है आप लोगों ने, और पूरा व्लॉग आप लोगों ने देखना है। आ, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बड़ा ही अच्छा लगेगा <laughs> और बड़ा ही मज़ा आएगा, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हम लोग वहाँ पे हैं तो समझे कि वहाँ इंजॉय करने के लिए हम लोग गए हुए हैं, बच्चे भी और मैं भी, तो खूब इंजॉय कर रहे हैं सारे मिल के। तो चलें जी, प्रॉपरली व्लॉग हम लोग यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। तो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, ये सेकंड टाइम हुआ हुआ है तो हम लोग आए हुए हैं ऊपर। तो ये देखें मौसम कितना अच्छा हुआ हुआ है ना। तो छत पे मैं बच्चों को लेके आई थी, बाजी के बच्चे हैं, मतलब भाई के बच्चे हैं, सारे माशाल्लाह से बच्चे जो है ना मिले हुए हैं, दोनों भाइयों के बच्चे हैं और मतलब बाजी के बच्चे हैं और हमारे बच्चे हैं। <laughs> सबकी डिटेल मैंने आप लोगों को बता दी है। तो ये यहाँ पे ना खेल रहे हैं, तो बाजी के बच्चे जो हैं वो मत-, मतलब जो है वो काइट वगैरह फ्लाई कर रहे हैं। तो आपको पता है बच्चों का ये कितना ज़्यादा काम जो है पसंद होता है, तो मतलब इस तरह के खेल जो है बच्चे खेल रहे होते हैं। वो मैंने आप लोगों को दिखाया। इसके साथ ही मैं एक कॉर्नर पे आ गई हूँ, वहाँ से मैं आप लोगों को दिखा रही थी बाहर का व्यू। और इस तरह से ये सारा छत है और मतलब घर बने हुए हैं सारे करीब करीब। तो माशाल्लाह से बड़ा ही अच्छा अम्मी लोगों का जो है ना मतलब ये घर है और यहाँ के मतलब लोग हैं और बड़ा अच्छा मतलब जो है ना ये सोसाइटी है। तो बड़े मतलब प्यार और मोहब्बत वाले लोग हैं सारे ना, सबके छत इस तरह से मिले हुए हैं। तो बड़ा मज़ा आया था यहाँ पे, हमें बड़ा ही अच्छा लगा था। बहुत सारी yadain लेके हम लोग आ गए हैं घर वापस। आज मैं घर आके ही ये व्लॉग जो है ना कर रही हूँ एडिट और आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो बड़ा ही ज़्यादा मुझे याद आ रहा था ये जब मैं वीडियो खुद भी देख रही थी और इसको एडिट कर रही थी ना, तो सारा मतलब सीन जो है मेरे सामने चल रहा था, जैसे जैसे मैं वीडियो ये शूट कर रही थी और जिस तरह से हम लोग वहाँ पर टाइम स्पेंड कर रहे थे। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाऊँ तो ये देखें जी, अबीरा बानो अलग से बैठी हुई है, अकेली खेल रही है और खेल किस तरह रही है ये देखें, ईंटें लेके ना छोटी छोटी ब्रिक्स होती हैं, इनको रगड़ रगड़ के ना तो इसका मतलब पाउडर सा बना रही है। <laughs> तो इस तरह के काम इन्होंने घर में तो कभी किए नहीं है, बट ये कि यहाँ नानो घर आए हुए हैं तो बस समझे कि फुल इंजॉय कर रहे हैं। ज़रा मैं भी मना नहीं कर रही है, मुझे भी है कि कोई नहीं, बच्चे खेलने के लिए आए हुए हैं तो खेलें जी भर के, ज़रा <laughs> दिल खुश कर लें अपना। तो सो यहाँ पे ये भी खेल रही है और मैं बाकी बच्चे भी आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखें ज़रा साथ वालों के छत पे चढ़ रही हैं। ये ये बाजी की बेटी है, मेरी भांजी है और इसके साथ मेरी भतीजी है। ये देखें मैं आपको दिखाती हूँ, वो देखें वो उधर गई हुई है। <laughs> तो ये ऐसे ही बच्चे करते हैं शरारतें, फिर ऊपर आ जाते थे मतलब ये बच्चे, तो मैं साथ ही इनके आती थी और इनको संभालना यकीन करें मुश्किल हो रहा होता था, कभी इधर भाग रहे हैं कभी उधर भाग रहे हैं, मैं साथ साथ इनको आवाज़ें दे रही हूँ इधर आ जाओ उधर ना जाओ इधर आ जाओ। आप लोगों को पता है छोटी छोटी दीवारें साइडों पे हुई हुई हैं, यानी मतलब चारों तरफ छत के, लेकिन फिर भी डर रहता था, मतलब बार बार बच्चे जो है वो लटक रहे होते थे दीवारों के साथ ना, तो फिर यही होता था कि नहीं बेटा इधर आ जाओ इधर आ जाओ। तो मोहम्मद दोदे के यहाँ चार पे बैठा हुआ है और ये मेरब है मेरी भांजी, ये बड़ा प्यार करती है माशाल्लाह से, इससे सारे बच्चे बड़ा प्यार करते हैं, बट ये कि फिर आपको पता ही है कि कुछ बच्चे जो हैं वो ज़्यादा अटैच होते हैं।
सो ये भी बड़ा ज़्यादा प्यार करती है, ये देखें। <laughs> इसको कह रही है, देखो आपकी मामा वीडियो बना रही हैं तो कैमरे की तरफ देखो, लेकिन उसका ध्यान नहीं अभी है, वो वैसे ही दूसरों को देख रहा है कैसे कैसे सारे खेल रहे हैं। तो चलें जी व्यूअर्स, अब हम लोग आ गए हैं नीचे। तो नीचे हम लोग आए हैं भाई लोगों के पोर्शन में। आज हम लोग यहाँ पे इनवाइटेड हैं। तो ये देखिए मोहम्मद और इस टाइम पे ना तंग कर रहा है, इसे ना कुछ नींद आई हुई है, कुछ ऊपर से हम लोग नीचे आए हैं तो इसको ये है कि हम लोग ऊपर ही खेल रहे थे तो ऊपर ही रहते हैं। बट ये कि भाई ने हमें इनवाइट किया था आज, तो क्यों किया ये भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ व्लॉग में ही। मैंने कहा पहले एक दफ़ा यहाँ से मैं आप लोगों को दिखा लूँ व्यू, फिर मैं आप लोगों को बताती हूँ। असल में ना आज भाई की छोटी जो बेटी है ना मोहम्मद, उसकी है बर्थडे। सो भाई ने कहा कि आ जाएँ सब लोग ऊपर, <laughs> छोटी सी सेलिब्रेशन करने लगी हैं तो सारे मिल के करते हैं। सो हम लोग आए हुए हैं यहाँ पे इनके रूम में, तो भाई भी आ गया। इसी का वेट हम लोग कर रहे थे कि ये आए तो फिर मतलब केक वगैरह काटा जाए तो फिर जो है बच्चे खुश हो जाएं। <laughs> तो भाई को भी स्पेशली यही था कि बच्चे आए हुए हैं तो सारे मिलके जो है ना छोटी सी सेलिब्रेशन कर लेते हैं, तो सारे बच्चे जो है वो फिर खुश हो जाएंगे। आपको पता है कि मतलब फिर हम लोगों ने कौन सा मतलब रोज़ रोज़ जाना होता है, कभी कभार ही हमारा चक्कर लगता है, तो फिर ये होता है कि बच्चे भी बड़ा ज़्यादा फिर याद करते हैं, बड़ा मिस करते हैं कि हम लोग गए थे तो मतलब सालगिरह हुई थी और इस तरह से सेलिब्रेशन हुई थी तो बड़ा मज़ा आया था। तो ये भाई केक लेके आए, मैं आप लोगों को ऊपर से भी दिखा रही हूँ, अभी बाद में ओपन करते हैं तो फिर मैं आप लोगों को टोटल मतलब सही से दिखाती हूँ फुल। तो ये है जी मोमना, <laughs> मेरी भतीजी है, माशाल्लाह से बड़ी प्यारी और बड़ा प्यार करने वाली है। बड़ा ज़्यादा कुछ बच्चे होते हैं ना जो खुद प्यार करते हैं, खुद प्यार लेते हैं, फिर बस समझे कि ये इसी तरह है। <laughs> तो कुछ साथ में भाई शौरमा लेके आया था, क्योंकि ना बच्चों से पूछा था कि क्या आप लोगों ने खाना है, तो शामिर और शहरबानो कहने लगे कि हमने तो शौरमास खाने हैं। सो भाई ने कहा कि चलें जो बच्चों ने खाना है वही हम लोग ले आते हैं। तो यही था आज का मेन्यू हमारा और यही हम लोग खाते पीते हैं। बट ये कि शवारमा जो है ना इतने बड़े बड़े थे ना, मैं भी आप लोगों को दिखाती हूँ बाद में। पहले हम लोग ज़रा इस बच्ची को दिखा रहे हैं जिसकी सालगिरह है। <laughs> ये आज की हमारी स्पेशल गेस्ट है समझ लें, क्योंकि इसी के लिए जो है सेलिब्रेशन हो रही है, तो इसी की बर्थडे है आज। सो मैंने कहा कि चले मैं आपको सही से क्लोज से दिखाती हूँ। <laughs> ये इतना ज़्यादा खुशी हो रही है ना कि मेरी वीडियो बन रही है। <laughs> बच्चे आपको पता है कितना खुश होते हैं फिर। ये देखिए ये है जी मोमना, ये दोनों बहनें हैं। तो ये भी बार बार सामने आ रही थी, आगे आ रही थी। बस ऐसे ही बच्चे फिर करते हैं, बच्चे खुश होते हैं। तो माशाल्लाह से सारे बच्चे मिले हुए हैं, तो फिर मिल के तो आपको पता है बच्चों की खुशी एक अलग ही होती है। तो यहाँ पे जी केक ओपन हो गया है। ये देखें कितना प्यारा केक है, मुझे इतना ज़्यादा पर्सनली पसंद आया था ना ये केक देख के ना इसको तो बड़ा मतलब अच्छा सा फील आ रहा था, सही जैसे गर्मियों में ठंडक का सा एहसास होता है ना उस तरह से, क्योंकि ये लाइट स्काई कलर का था तो बड़ा मुझे पसंद आया था। तो यहाँ पे ये देखें थोड़ा साइड पे हो गया था, अब इसको हमने सेट करके ना ज़रा दरमियान में किया। भाई बाइक पे लेके आया था, फिर आपको पता थोड़ा सा इस तरह तो हो ही जाता है।
सो मैंने कहा कि चले जिस तरह से भी हम लोगों ने वहाँ पे टाइम स्पेंड किया, जिस तरह से हम लोगों ने वहाँ पे रहे हैं कुछ दिन, तो सारा मैंने छोटे छोटे जो है ना इसके बना लिए थे, यानी कि वीडियो क्लिप बना लिए थे। तो मैंने कहा आप लोगों के साथ हम लोग फिर शेयर करेंगे और ख़ुद भी याद करेंगे और आप लोगों को भी दिखाएंगे। तो यहाँ पे ये है जी बर्थडे गर्ल केक कट करने लगी थी, बट याद आ गया कि एक चीज़ तो हमारी रह गई है और ये एक चीज़ कौन सी है ये भी आपको दिखाते हैं। मुझे लगा कैंडल है, बट कैंडल नहीं, ये थ्री है, क्योंकि ये माशाल्लाह से तीन साल की हो गई और इसने पकड़ के एकदम से केक कट कर दिया। <laughs> सो बाद में हम लोगों ने भी क्लैपिंग की, पता ही नहीं चला है कि उसने केक काट भी दिया। <laughs> बच्चों की छोटी छोटी बस मासूमियत होती है और क्यूटनेस होती है, तो बड़े माशाल्लाह से बच्चे इस तरह फिर प्यारे लगते हैं। <laughs> सो ये लें जी, अब सही से कट कर दिया आयशा ने साथ उसका हाथ पकड़ के। तो अब सबको बारी बारी केक खिलाते हैं। बच्चों का इंतज़ार भी जो है ख़त्म हुआ, क्योंकि बच्चों को भी इस बात का इंतज़ार था कि फ़टाफट केक काटा जाए तो फिर उसके बाद जो है ना हम लोग केक खाएं। बट ये केक कट करके उसके बाद हम लोग खाते हैं शवारमा, क्योंकि शवारमा ना अभी ठंडे हो रहे हैं। तो भाई ये कह रहा था कि जल्दी से पहले शवारमा खा लें, उसके बाद केक खाते हैं। केक तो भी फ्रिज में भी रख लेंगे ना, फिर बार बार गर्म करना शवारमा को आपको पता है फिर वो टेस्ट नहीं रहता है ना। तो ये जी बारी बारी सबको खिला दिया है। ये दो बहनें हैं और एक ये छोटा इनका भाई है, <laughs> बड़ा प्यारा माशाल्लाह से मुकर्रम। अल्लाह ताला सब बच्चों को सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी दे। तो अल्लाह ताला जो है ना इनको हमेशा इस तरह से खुश रखे, शाद आबाद रखे। तो शवारमा ना सब ने इस तरह से प्लेट में ना ओपन कर लिए थे। शवारमा बड़े हैवी किस्म के बने हुए थे, खुद ब खुद ही अंदर से मटेरियल जो है ना वो निकल रहा था। ये देखिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कितना ज़्यादा आप लोगों को नज़र आ रहा है। <laughs> ये है अबू, तो इन लोगों को पता नहीं था कि वीडियो भी बननी है। सो जैसे जो जिस कंडीशन में था उसी कंडीशन में आ गया ऊपर। तो चलें खैर, <laughs> आप भी हमारी फैमिली ही हैं। सो आई होप कि आप लोग इतना फ़ील नहीं करेंगे कि ये मतलब किस तरह से है। तो देसी लोग हैं हम, देसी हमारा स्टाइल है, <laughs> रहन सहन है। सो हम लोग जैसे भी होते हैं, जिस तरह भी होते हैं, हम आप लोगों को दिखा देते हैं। तो शवारमा हम लोगों ने खा लिया, उसके बाद अब केक जो है कट करके सबको मिल रहा है वन बाय वन, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया कि शवारमा ना ठंडे हो जाने थे, इस वजह से पहले जो है ना हम लोगों ने वो खाए हैं और समझे कि बस वो खा के ही पेट भर गया। साथ में एक एक मतलब गिलास कोल्ड ड्रिंक हम लोगों ने पी है। तो अब केक की गुंजाइश थी नहीं, बट ये कि बच्चे हैं, बच्चे तो फिर बच्चे ही होते हैं। <laughs> और बच्चों की तो आपको पता है कि फिर केक के बगैर जो है ना बर्थडे होती ही नहीं है। तो यहाँ पे मैं कोशिश कर रही हूँ मोहम्मद दाऊद को भी थोड़ा थोड़ा साथ खिलाने की, बट ये कि उसने मुंह पीछे कर लिया कि नहीं जी अभी मेरा मूड नहीं है। उसने अलग बोल लिया कि मैं तो अपना अलग लूँगा, <laughs> जैसे इसने सारा खा लेना है। तो ये मेरे साथ ही इधर सोफे पे बैठा हुआ है, सो इसलिए जो है ना इस पर कम ही कैमरा मेरा पड़ रहा है। इस तरफ अब्बू हैं मेरे। तो यहाँ पे ये हमारे घर का माहौल इस टाइम पे चल रहा है माशाल्लाह से। तो अल्लाह ताला नज़र बद से बचाए और अल्लाह ताला सबको हमेशा शाद आबाद रखे, खुश रखे। बेटियों की तो हमेशा दुआ होती है कि उनका मेका जो है वो इस तरह से सलामत रहे और हंसता बसता रहे।
तो चलें जी, अब इसके बाद खा पी के हम लोग चलते हैं नीचे और इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट मॉर्निंग जो है उसका दिखाती हूँ। ये देखें जब हो गया नेक्स्ट डे तो आज है जी यकम मुहर्रमुल हराम। तो मैं बना रही हूँ, ये मतलब लिख रही थी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों को पता ही होगा कि 130 मरतबा जो है ना मतलब यकम मुहर्रम को ना लिखते हैं ये। लिख के फिर अपने पर्स में, अपने घर में कहीं भी हम लोग रख लें तो सारा साल जो है वो रिज़्क़ में बरकत रहती है और इसकी बड़ी ज़्यादा फजीलत है। सो ये आप लोग भी ज़रूर लिखा करें। मैं भी यहाँ पे लिख रही थी, मैंने कहा चले थोड़ा सा आप लोगों को दिखाती हूँ ताकि थोड़ी मोटिवेशन मिले आप लोगों को और आप लोग भी ना ये काम ज़रूर करें। तो बड़ी ज़्यादा इसकी फजीलत है और बड़ी ज़्यादा इसकी बरकत है। आपको पता है अल्लाह का नाम है और अल्लाह के नाम में बड़ी सारी रहमतें हैं, बड़ी सारी बरकतें हैं। सो ये देखिए इस तरह से मैंने ये लिख ली है माशाल्लाह से 130 मरतबा पूरे पेज के ऊपर ये आ गई है। तो ये अब हम इसको संभाल लेते हैं और मतलब मैं तो ज़्यादातर अपने पर्स में ही रखती हूँ और मैं काफ़ी देर हो गई है माशाल्लाह, काफ़ी साल मैं तब से लिख रही हूँ और अपने पर्स में रख लेती हूँ फिर। तो ये काम हमारा हो गया था। इसके बाद बच्चे फिर से ऊपर खेल रहे थे। तो ये देखें ज़रा बाजी का बेटा, ये मेरा भतीजा है। <laughs> ये झंडियाँ इस तरह से उड़ा रहा है और बच्चे पागलों की तरह भाग रहे हैं और भाग भाग के ना तो बस पकड़ रहे हैं, जैसे पैसे जो है फेंके जा रहे हैं। बारात वगैरह पे आप लोगों को पता है कि इस तरह से पैसे फेंकते हैं ना बड़े जो होते हैं मतलब दूल्हा के करीबी, तो फिर बाकी लोग जो है वो पकड़ रहे होते हैं। तो बस समझे यहाँ पे भी वही सीन चल रहा है। <laughs> तो वो पैसे मतलब ये झंडियाँ जो है ना, ये झंडियाँ छोटी छोटी ना रंग बिरंगी, तो वो फेंक रहा है तो बच्चे जो है ना वो भाग भाग के पकड़ रहे हैं। इतना अच्छा माशाल्लाह से ये मुझे लग रहा था, इतनी मुझे हंसी आ रही है, खुशी भी हो रही है कैसे ये भाग भाग के पकड़ रहे हैं और खुश होकर खेल रहे हैं। तो सो मैं आप लोगों को बार बार बता रही हूँ कि माशाल्लाह से बच्चों ने खूब खूब इंजॉय किया है। <laughs> तो ये देखें मोहम्मद दाऊद अब यहाँ पे इसने स्लाइड बनाई हुई है। ये हमारा जो मतलब ये जंगला होता है ना, जहाँ से मतलब ये थोड़ा बना हुआ होता है बारिश वगैरह के लिए ऊपर ये डाल देते हैं, चादर है ये लोहे की बनी हुई शीट, तो ये इसके ऊपर खेलने लग गया था और स्लाइड ले रहा है ये देखें। <laughs> तो यहाँ से भी मैंने थोड़ा व्यू ले लिया। अब ये सारे बच्चे बैठ गए हैं चटाई पे और अपनी अपनी झंडियाँ ना अब गिन रहे हैं <laughs> कि किसने कितनी पकड़ी हैं और किसके पास कितनी हुई हैं। चलें जी, अब है हमारी वापसी की तैयारी। तो बाजी ने खाना बनाया, पाए बनाए हैं, मटन पाए। तो रेसिपी मैं आप लोगों को नहीं दे सकी क्योंकि यहाँ पे मैं कोई स्टैंड वगैरह तो लेकर नहीं थी आई, जो प्रॉपर मैं स्टैंड लगा के वीडियो जो है शूट कर लेती। सो मैंने कहा ऐसे ही हम लोग दिखा देते हैं कि अभी हम लोग खाना वाना खा के चलते हैं वापस घर, यानी अपने घर हमने वापस आना है। तो कैसा आए थे हमें लेने के लिए। सो खाना बन गया, खाना लग भी गया, हम लोग खाना खाते हैं फिर चलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। ये लें जी, अब दोबारा से मैंने आप लोगों को दिखा दिया है। <laughs> तो पहले मैंने मतलब सालन दिखाया था, सालन असल में पहले रखा था, चावल बाद में आए थे। सो इसलिए चलें जी दोबारा आप लोगों ने देख लिया। इसके साथ हम लोगों ने बनाया था यखनी वाला पुलाव। तो ये हम लोग खाना वाना खाते हैं और बैग हमने पैक करके रखे हुए हैं। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ एक दफ़ा यहाँ का माहौल किस तरह से हम लोग बैठ के खाना खा रहे हैं। ये लीजिए। <laughs> <laughs> तो देसी माहौल है जी हमारे घर का। <laughs> तो इसके साथ ही ये हैं जी हमारे बैग, जहाँ जो कि मैंने पैक करके रख लिए हुए हैं, बेड के ऊपर ही पड़े हुए हैं अभी। अब यहाँ से हम लोग उठाते हैं और फिर निकलते हैं, चलते हैं। तो बड़ा ही अच्छा रहा हमारा ये टूर, ये हमारा ट्रिप जो है बड़ा शार्ट सा था, बट ये कि बड़ा ही अच्छा था। अल्लाह ताला मेरी अम्मी को, अब्बू को सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी दे, मेरे भाइयों को सलामत रखे, अपने अपने घरों में शाद आबाद रखे हम सबको, सारी बहनों को भी। तो मिलेंगे आप लोगों को नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।